Excelsior इस समय उसी इलाके में मौजूद है, रजौरी के कालाकोट में, जहां पर कल से सुरक्षा बलों का महा ऑपरेशन चल रहा है। आपको बता दें कि अभी तक जो 40 से 42 घंटे बीत चुके हैं और 42 घंटे के भीतर इस पूरे इलाके को कॉर्डन किया गया है और इस इलाके में खास तौर पर जो सबसे बड़ी चुनौती है वो है जंगल का इलाका। फॉरेस्ट के इलाके में आतंकी हमेशा छिपते हैं और उन फॉरेस्ट के एरियाज में नेचुरल केव्स होती हैं, यानी जो बड़ी बड़ी चट्टानें हैं उनका सहारा लेके हाइड आउट बनाया जाता है। तो ऐसे में सुरक्षा बलों का एक ही मकसद है कि जल्द इस ऑपरेशन को समाप्त किया जाए और जिन आतंकवादियों को घेरा हुआ है उन्हें जल्द से जल्द न्यूट्रलाइज किया जाए। इसके साथ अगर बात करें तो कल शाम को कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश हुआ था, दोनों तरफ से फायरिंग हुई थी जिसमें भारतीय सेना के तीन जवान भी घायल हुए, हुए थे। हालांकि इन घायल जवानों की आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हुई। ये सूत्रों के हवाले से खबर थी कि तीन जवान जो है वो घायल हुए हैं और उन्हें सेना के अस्पताल में भर्ती करवाया गया है और वो अभी खतरे से बाहर हैं। और इस इलाके की खासतौर पर बात करें तो आज इस ऑपरेशन में एडीजीपी Jammu मुकेश सिंह खुद मॉनिटर कर रहे हैं, वो खुद यहां पर पहुंचे हैं, जबकि इस पूरे इलाके में सुरक्षा बल कई इक्विपमेंट का यूज कर रहे हैं, वो चाहे ड्रोन का हो या फिर हेलीकॉप्टर यानी चॉपर के जरिए नजर रखी जा रही है। तो ये जो इलाका है काफी जंगल का इलाका है, कई चुनौतियां रहती हैं क्योंकि इस ऑपरेशन का पार्ट जहां भारतीय सेना भारतीय सेना है, भारतीय सेना की स्पेशल फोर्सेस है, सीआरपीएफ है और साथ में Jammu Kashmir पुलिस एसओजी है। तो ये अपने आप में इस इनकाउंटर में कल से जो है वो सुरक्षा बल यहाँ पर तैनात हैं। इनर कार्डन और आउटर कार्डन, दो कार्डन जो है वो लगाए गए हैं। हालांकि पूरे चारों तरफ से जो है उन आतंकियों को घेरा गया है। सूत्रों की अगर माने तो तीन से चार आतंकवादी होने की जो है ये सूचना सुरक्षा बलों को मिली थी, जबकि ड्रोन के जरिए जब इस इलाके में पूरा जब सर्च ऑपरेशन के दौरान किया गया था तो वहां पर तीन जो है आतंकवादियों की संदिग्धों की मूवमेंट जो है देखी गई थी और उसके बाद लगातार सुरक्षा बलों का बड़े पैमाने पर यहां तलाशी अभियान चल रहा है। इसके साथ अगर बात करें तो अभी भी पूरे इलाके में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। बड़े अधिकारी, वो चाहे भारतीय सेना के हों या फिर Jammu Kashmir पुलिस के हो, सीआरपीएफ के हो, वो यहां पर पहुंच रहे हैं। Rahi Kapoor, Excelsior News, Rajouri, Kalakot.